Hi friends, welcome back to my channel. आज हम बनाएंगे mango suji cake. बहुत ही सॉफ्ट, बहुत ही ये स्पॉन्जी, देख सकते हैं कितना जालीदार बना है और ये बहुत ही आसान तरीके से इसको बना सकते हैं। और मैंगो का मौसम चल रहा है, यानी मैंगो का सीज़न चल रहा है, तो मैंगो केक तो बनाना बनता है और ये बहुत ही टेस्टी लगता है फ्रेंड्स, इसको ज़रूर बनाइएगा। और अगर आपको मेरी ये रेसिपी पसंद आए तो मेरे वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और बगल में बेल बटन होगा उसको प्रेस करना नहीं भूलिएगा। तो चलिए इसको बनाना शुरू करते हैं। इसके लिए मैंने सूजी ले लिया है, महीन या मोटा कोई भी सूजी हो उसको ले लीजिए और उसको ग्राइंड कर लीजिए। ग्राइंड करने से सूजी का केक बहुत ही सॉफ्ट बनता है फ्रेंड्स और बहुत ही स्पॉन्जी बनता है। तो मैंने एक कप डाला है और हाफ कप और डाल दिया है। तो फ्रेंड्स मैंने आधा कप कम कर दिया है क्योंकि ग्राइंड करने में नहीं बन रहा था, तो मैंने हाफ कप अलग और एक कप अलग ग्राइंड किया है। अब इसको बॉल में ट्रांसफ़र कर लेंगे। तो मैंने डेढ़ कप सूजी को ग्राइंड कर लिया है, बिल्कुल महीन सूजी ग्राइंड किया, लेकिन पूरा ये ग्राइंड नहीं होता है फ्रेंड्स, लेकिन ग्राइंड करने से अच्छा बनता है। अब इसको साइड में कर लेंगे। अब ले लिया मैंने एक आम पका हुआ, अच्छी तरह पका हुआ है ये, और जितना अच्छा आपको आम का कलर रहेगा उतना अच्छा केक बनेगा। तो ये बहुत ही अच्छा कलर है इसका। अब इसको छील करके कट कर लिया है मैंने, बिल्कुल रफली कट किया है मैंने। अब इसको ग्राइंडर जार में डाल करके ग्राइंड कर लेंगे। उसके साथ मैं हाफ कप चीनी भी डाल देती हूँ और उसको भी साथ में ग्राइंड कर लेंगे ताकि अच्छी तरह से ग्राइंड भी हो जाए। तो देखिए फ्रेंड्स, मैंने ग्राइंड कर लिया है। जितना अच्छा कलर आता है ना आम का, उतना अच्छा कलर आता है केक में। अब मैं सूजी में वन फोर्थ कप घी डाल दूंगी। आप घी डालिए या तेल डाल सकते हैं या बटर डाल सकते हैं। तेल डालना है तो आप कोई भी अनफ्लेवर तेल डालिए। अब मैं पल्प डाल देती हूँ। तो हाफ कप मैंने पल्प डाला और हाफ कप और डाला, तो एक कप पल्प हुआ है फ्रेंड्स, यानी हाफ कप चीनी डाला हुआ है उसमें, और उसको मिक्स कर देंगे। अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे इसको। देख सकते हैं कितना अच्छा कलर आया है। अब इसमें डाल देंगे जो ग्राइंडर जार में ग्राइंड किया है ना, उसमें दूध डाल करके उसको मिक्स कर लिया है ताकि कोई भी थोड़ा सा भी पल्प बर्बाद ना हो। अब मैंने हाफ कप डाल दिया है दूध और वन फोर्थ कप दूध और मैंने डाला है। देखिए इसमें वन फोर्थ कप और दूध हुआ है। अब इसको यानी हाफ कप और वन फोर्थ कप डाला है। अब इसको मिक्स कर लेंगे। आप इसमें दही भी डाल सकते हैं, तो दूध कम कर दीजिए और दही डाल दीजिए, लेकिन दही खट्टी नहीं होनी चाहिए, ज़्यादा खट्टी नहीं, फ्रेश दही डालिए इसमें। अब इसको अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। कलर कितना अच्छा आया है फ्रेंड्स, जितना अच्छा कलर रहता है उतना अच्छा कलर केक में आता है। तो देखिए मिक्स हो गया। अब इसको आधा घंटा के लिए या एक घंटे के लिए ढक करके रख दीजिए ताकि सूजी अच्छी तरह से फूल जाए, क्योंकि बिना सूजी फूले हुए केक अच्छा नहीं बनेगा। अब मैंने बेकिंग टिन नहीं लिया, कोई एक ऐसा ही छोटा बॉल ले लिया है जिसमें बनाऊंगी, जो कि कोई भी इजीली बना सके घर में, जिनके पास केक टिन ना हो। इस तरह से बॉल ले लीजिए और उसमें बनाइए। तो मैं इसमें बनाऊंगी आज। तो इसमें मैं थोड़ा सा तेल डाल देती हूँ ताकि ये चारों तरफ लगा लें, ताकि केक अच्छी तरह से बेक होने के बाद निकल जाए। तो आप या तो हाथ से लगा लीजिए या ब्रश से इस तरह से लगा सकते हैं। तो मैं ब्रश से ही लगा देती हूँ। अच्छी तरह से कोट कर दीजिए तेल से, ताकि जब केक निकाले ना बेक होने के बाद तो निकल जाए अच्छी तरह से।
और आप अगर आपके पास पार्चमेंट पेपर है यानी बटर पेपर है तो उसका लगा सकते हैं, लेकिन मैं आज बिना पार्चमेंट पेपर का बना रही हूँ। और इसमें डाल देंगे मैदा एक चम्मच, या तो मैदा डालिए या तो आप आटा डाल दे सकते हैं। तो इसको चारों तरफ से फैला देंगे, इस तरह से चारों तरफ घुमाते हुए इसको मैदे को चारों तरफ लगा लेंगे, कोट कर लेंगे। और जो एक्स्ट्रा मैदा बचा ना उसको मैं हटा दी हूँ। अब इसको मैंने तैयार कर लिया है। अब मैं बैटर को देख लेती हूँ फ्रेंड्स, क्योंकि आधा घंटा हो चुका है। आप इसको एक घंटे के लिए भी रख सकते हैं, मैंने आधा घंटा के लिए रखा है। अब इसमें मैं डाल देती हूँ बेकिंग पाउडर, तो हाफ टी स्पून डाला है और हाफ टी स्पून और डाल देंगे। तो देखिए वन टी स्पून डाल दिया है, हाफ टी स्पून डाल देंगे बेकिंग सोडा। तो मैंने हाफ टी स्पून से थोड़ा सा कम ही लिया है, आप हाफ टी स्पून भी डाल सकते हैं। और इसमें अब इसको मिक्स करेंगे। तो मैं इसमें डाल देती हूँ दूध। तो मैंने वन फोर्थ कप दूध डाला है, और यानी सब कुल मिलाकर के एक कप लगा है इसमें दूध। और इसको अच्छी तरह से मिक्स करके और इसको तैयार कर लेंगे। तो आप या तो स्पून से या तो विस्कर से इस तरह से मिक्स कर लीजिए, और ज़्यादा ज़ोर ज़ोर से मिक्स नहीं कीजिए, बिल्कुल हल्के हाथ से, क्योंकि बेकिंग पाउडर बेकिंग सोडा डालने के बाद ज़्यादा मिक्स नहीं करना चाहिए। तो अच्छी तरह से मिक्स कर लीजिए और उसके बाद इसको केक टिन में डालेंगे, यानी जो बॉल लिया है मैंने उसमें डालेंगे। देखिए ये मिक्स हो चुका है और देख सकते हैं इसका कंसिस्टेंसी। अब इसको बॉल में डालेंगे, तो मैं इसमें डाल देती हूँ। यहाँ पे याद रखने वाली बात है फ्रेंड्स कि आप जब भी बेकिंग टिन में डाल रहे हो मिक्सचर को, उसके पहले ही प्री हीट होने के लिए रख दीजिए। जहाँ पे बेक कर रही है या कुकर या कढ़ाई या ओवन, दस मिनट पहले ही प्री हीट होने के लिए छोड़ दीजिए। उसके बाद आप केक टिन में डालिए। तो इसको अच्छी तरह से पोंछ करके मैं डाल देती हूँ इसको सारा बैटर को। अब इसको टैप कर लेंगे दो तीन बार ताकि एयर बबल हट जाए। अब इसमें डाल देंगे ड्राई फ्रूट्स। तो आप इसके ऊपर ड्राई फ्रूट्स या टूटी फ्रूटी कुछ भी डाल सकते हैं। तो मैं ड्राई फ्रूट्स को कट की हूँ करके थोड़ा सा इसमें मैदा डाल दिया था और उसके बाद इसको डालेंगे। तो मैदा डालने से क्या होता है ना कि जो या टूटी फ्रूटी डाल रहे हैं तो उसमें ताकि अंदर नहीं जाएगा बेक होने के समय, ये ऊपर ही रह जाएगा। अब इसको बेक कर लेंगे। तो देखिए मैंने कुकर को पहले से ही लो फ्लेम पे प्री हीट होने के लिए रख दिया था, यानी गर्म होने के लिए रख दिया था। उसके नीचे एक स्टैंड रख दिया है। अब इसमें उसको डाल देंगे केक टिन को। तो देख सकते हैं मैंने जाली रख दिया था, एक स्टैंड रख दिया है। अगर आप मेरे जैसा छोटा कुकर इस तरह से ले रहे हैं तो आप केयरफुली डालिएगा, क्योंकि कुकर गर्म होता है पूरा, प्री हीट करने में पूरा ज़्यादा हीट हो जाता है तो हाथ जलने का डर है। अब मैंने इसमें डाल दिया है। अब है यहाँ पे कि आप या तो कुकर के ढक्कन से ही ढकिए या तो इस तरह से बड़ा बर्तन से ढक लीजिए, ज़्यादा अच्छी तरीके से बेक होगा। अब इसको मीडियम फ्लेम पे तीस से चालीस मिनट के लिए बेक कर लीजिए। अगर ओवन में बेक कर रहे हैं तो वन एटी डिग्री पे इसको तीस मिनट के लिए बेक कर सकते हैं। तो देखिए चालीस मिनट हो चुका है, ये बेक हो चुका है। अब इसका ढक्कन हटा करके देखेंगे कि कैसा बेक हुआ है।
वाह, देखिए फ्रेंड्स कलर और कितने अच्छी तरीके से बेक हुआ। अब इसको टूथपिक से चेक कर लेंगे तो देख सकते हैं नीट एंड क्लीन निकला है बिल्कुल ये टूथपिक। तो बहुत ही अच्छी तरीके से बेक हो चुका। अब इसको निकाल लेंगे बाहर। तो मैंने बाहर निकाल लिया है। अब इसको ठंडा करके इसको डिमोल्ड करेंगे। तो गर्म में ही इसको डिमोल्ड नहीं कीजिए फ्रेंड, नहीं तो क्या होगा ना कि केक टूट जाने का डर है। और इसको चारों तरफ से आप चाकू से हटा करके आप इस तरह से चाकू से हटा लीजिए ताकि अच्छी तरह से ये केक निकल जाए। ठंडा होने के बाद ही निकालिएगा फ्रेंड, थोड़ा ठंडा हो जाए उसके बाद। अब इसको प्लेट रख करके डिमोल्ड कर लेंगे। बहुत ही अच्छा केक बना है फ्रेंड्स, कलर कितना सुंदर आया है। अब इसको फिर से उल्टा कर लेंगे। देखिए कितना अच्छा लग रहा है। इसमें डेकोरेट करने की कोई भी ज़रूरत ही नहीं है, कोई भी क्रीम या कुछ भी। अगर आप बर्थडे हो या एनिवर्सरी हो, इस तरह का केक बना करके आप कट कर सकते हैं। तो मैं इसको उठा करके दिखा देती हूँ कितना स्पॉन्जी और कितना सॉफ्ट बना है फ्रेंड्स। देखिए बहुत ही अच्छा केक बना है। तो इस तरह का mango केक बनाइए। और अगर आप सूजी का केक नहीं बनाना चाहते हैं तो आप मैदे का या आटे का केक बना सकते हैं इसी तरीके से। तो मैं इसको कट करके दिखा देती हूँ फ्रेंड्स कि कितना सॉफ्ट और कितना स्पॉन्जी बना है। तो देखिए बहुत ही अच्छा बना है फ्रेंड्स, बहुत ही अच्छा। तो देखिए कितना सॉफ्ट से कट रहा है। अब इसको उठा करके दिखा देती हूँ कि कितना अच्छा बना है, कलर कितना अच्छा है। कोई भी कलर देने का इसमें ज़रूरत नहीं है। देखिए कितना अच्छा कलर आया और कितना अच्छा बना है केक। तो इस तरह से केक बनाइए बिना कलर का, और घर में बर्थडे एनिवर्सरी कुछ भी बना सकते हैं। और अगर आपको मेरी ये रेसिपी पसंद आए तो मेरे वीडियो को लाइक सब्सक्राइब करना नहीं भूलिएगा और कमेंट कीजिएगा फ्रेंड्स, कमेंट करना बिल्कुल नहीं भूलिएगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट रेसिपी के साथ।